जेहां दस्तो रोबिड मीच को गुजरा टाटर ने किया बाहर तो मंदर सिंग धोनी ने अपनाया तो दस्तो क्या है इस खबर की पूरी जनकारी जानने के लिए इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सस्क्राइब जरू करे ताकि इसी तरह क्रिकेट से जूरी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले अब तक पहुँचे तो चलिए सुरू करते हैं इस मज़दार वेडियो के साथ तो दस्तो अब लोग को बता दे कि जारकान के खुंखर बिकेट की पर बल्लेवाज रोबिन मीच आईपियल दुहाजाजाजाज़चोबिस में गुजरा टाटन के टीम में सामिल हुआ था लेकिन चोट लगने के कारण आईपियल दुहाजाजाज़चोबिस से बाहर भी हो गया था दोस्तो अब IPL 2025 में गुजरा टाटन के टीम ने रोबिन मीच को कर दिया है रिलीज यानि दोस्तो गुजरा टाटन के टीम ने रोबिन मीच को IPL 2025 से बाहर कर दिया है तो दोस्तो उसके बाद मन्द सिंग धोनी ने रोबिन मीच को फोन पर किया बात और कहा कि रोबिन तुम देंचन मतलो मैं तुझे अपने टीम में सामिल जरूर करूंगा चाहे इसके लिए मुझे ज़्यादा बोली ही लगाना पड़े तो दोस्तो चन्ने सूपर किंग्स ने तई कर लिया है कि रोबिन मीज को हर हाल में सामिल करेंगे क्योंकि चन्ने सूपर किंग्स को धोनी जैसा अक्रमक बिकेट कीपर बल्लेवाज का ज़रूरत है क्योंकि मादर सिंग धोनी लंबे समय के लिए चन्ने के टीम से नहीं खेल पाएंगे तो दोस्तो अब होगा IPL25 में रोबिन मीज का धावेकदार एंट्री चन्ने सूपर किंग्स की तरब से तो दोस्तो अब रोबिन मीज आईपियल 2025 में सारे गैंदवाजों को चक्के छुडाते हुए नजर आएंगे तो दोस्तों अगर रोबिन मीज चन्नाई के टीम में सामिल हो जाते हैं तो फिर चन्नाई सूपर किंग्स IPL 2025 का ट्रोफी पर कबजा जरूर करेंगे क्योंकि जारखन के खुंखार खिलाडी रोबिन मीज वह भुका सेर हैं जो की IPL 2025 में तबाही करने के लिए तैयार हैं क्योंकि रोबिन मीज को IPL 2024 में धमाका करने के लिए मौका नहीं मिला था और इस बार IPL 2025 में रोबिन मीज धमाका करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ेंगे तो दोस्तो आप लग कमेंड करके ज़रूर बताना कि कौन को IPL 2025 में रोबिन मीज को चैने सूपर किस की तरफ से खेलते हुए देखना चाहते हैं तो दोस्तो इस वीडियो को यहां तक देखने के लिए आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद